हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। Class-12thphysics NCERT में चैप्टर 5 चल रहा है और आज के इस लेक्चर में हम दो तीन चीज़ों को यहाँ पर आपको समझाने वाले हैं। पहला तो हमारा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, फिर दूसरा हमारा आ जाएगा चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, और तीसरा प्यारे बच्चों चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं से संबंधित आप चुंबकीय क्षेत्र पढ़ रहे हो, और इसके बाद हम विद्युत क्षेत्र पढ़े थे, इनमें संबंध या कि इनमें क्या अंतर होता है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं और विद्युत क्षेत्र रेखाएं, इनमें क्या अंतर होता है मुख्य रूप से। तो इसी को आज क्लियर करेंगे, बिल्कुल कम समय में कोशिश करेंगे आपको समझाने के लिए, आप चिंता मत करना, पूरे टॉपिक आपको कराए जाएंगे। इसके पहले जो भी वीडियोज हैं वो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, और यदि इनका हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप कंटेक्ट कर सकते हैं छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं प्यारे बच्चों चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के बारे में। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किसे कहेंगे, ये चीज पहले आप परिभाषा समझोगे। तो देखो, चुंबकीय क्षेत्र में किसी बिंदु पर स्थित काल्पनिक स्वतंत्र एकांक उत्तरी ध्रुव जितने बल का अनुभव करता है उसे उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। बिल्कुल सिंपल है। पहले आप चुंबकीय क्षेत्र समझ लो, जिससे मैं कहता हूं चुंबकीय क्षेत्र है क्या। चुंबक की अवधारणा पहले आए भाई कि कहीं ना कहीं कुछ एक ऐसा पदार्थ है, आपने इसके पहले पढ़ा था मैग्नेट नाम, यानी चुंबक का नाम कहां से पड़ा भाई, मैग्नीशिया नामक स्थान में एक चट्टान पाया गया जिसमें देखा गया कि ये कुछ पदार्थों को आकर्षित कर रहा है, जैसे लोहा है, कॉपर है, धातु पदार्थों को आकर्षित कर रहा था। तो जिन पदार्थों को आकर्षित कर रहा था उसे चुंबकीय पदार्थ कह दिया गया और उसे चुंबक नाम दे दिया गया कि ये जो हमारा एक चट्टान है एक चुंबक की भांति काम करता है। और मैग्नीशिया में मतलब स्थित होने के कारण उसे मैग्नेट कहा जाने लगा, जिसे हिंदी में चुंबक कहते हैं। ये सब अवधारणा था। अब जैसे वो चुंबक ही है तो चुंबक के चारों ओर एक निश्चित क्षेत्र होगा जहां तक कोई पदार्थ आकर्षण बल का अनुभव कर सकता है। जैसे क्लासरूम में एक टीचर पढ़ा रहा है तो क्लासरूम में एक निश्चित उनकी एरिया है जहां तक बच्चा उनकी आवाज को सुन रहा है। ऐसा तो नहीं कि स्कूल से 3 किलोमीटर दूर भी उस टीचर की आवाज को कोई सुनकर पढ़ रहा है, ऐसा नहीं हो सकता। स्कूल के 10 कदम बाहर भी उस टीचर के आवाज को कोई बच्चा पढ़ सकता है, ऐसा भी नहीं हो सकता। कहीं ना कहीं उस टीचर के एक चारों ओर का एक फील्ड था, एक वातावरण तैयार हो जाता है जहां तक उनका बल अनुभव हो सकता है, कोई अन्य व्यक्ति उनसे पढ़ सकता है या सुन सकता है, उनसे इंस्पायर हो सकता है। इसी प्रकार एक चुंबक में भी कुछ ना कुछ ऐसा गुण पाया जाता है जिसके चारों ओर यदि कोई ध्रुव आए तो कुछ ना कुछ बल का अनुभव कर ले। तो चारों ओर का एक क्षेत्र, चारों ओर का एक क्षेत्र जहां तक भाई उसका प्रभाव हो सकता है उसे बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र। यानी चुंबक के चारों ओर का एक क्षेत्र बनता है जहां तक क्या हो सकता है, चुंबकत्व का अनुभव किया जा सकता है या उसके प्रभाव को है ना देखा जा सकता है, समझा जा सकता है, अनुभव किया जा सकता है, वो चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। ये हम कैसे गणना कर सकते हैं, जैसे चुंबक है, उसके पास अनुचुंबकीय पदार्थ को लाते हैं तो अनुचुंबकीय पदार्थ उससे आकर्षित होता है। तो भैया एक निश्चित फील्ड होगा जहां पर रखने पर वो आकर्षित होगा, यदि आप उस फील्ड से बाहर रख दोगे तो वो आकर्षित नहीं होगा, और जहां तक वो आकर्षित होगा या जहां तक वो बल का अनुभव कर सकता है, यानी किसी चुंबक के चारों ओर का एक क्षेत्र होगा जहां तक कोई आवेश वहां पर कुछ ना कुछ अनुभव कर सकता है, चुंबकत्व का अनुभव कर सकता है, उस प्रभाव को हम बोल सकते हैं चुंबकत्व का प्रभाव, और उसके एरिया को हम बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र। समझ रहे हैं? चुंबकीय क्षेत्र क्लियर हो गया। अब वहीं से बना चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा। चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा समझ में आ गया प्यारे बच्चों की किसी चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक उसका प्रभाव होता है चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियम से आपने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि जो हमारा है ए बल है, यानी हमारे पास दो ध्रुव हैं, है ना, और उनके बीच कितना बल लग रहा है, तो हमारे पास ये निकल कर आया था mu zero upon four pi, mu zero upon four pi. फिर दो ध्रुव हैं तो उनका ध्रुव प्रबल अलग अलग होगा, एम वन एम टू बटे बीच की दूरी कितनी है, आर है, तो आर स्क्वायर। ये हमारा कहां से आया था? कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियम से। कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियम से किन्हीं दो ध्रुव प्राबल्यों के बीच लगने वाला बल, दोनों ध्रुव प्राबल्यों के यानी दो ध्रुवों के बीच लगने वाला बल उनके ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दोनों ध्रुव प्राबल्यों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जब हम इसको निष्पत्ति किए थे तो पहले प्यारे बच्चों एम वन एम टू गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और उसके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती ऐसा होता है। यदि इन दोनों को मिला दिया जाए तो यह अब समानुपाती एम वन एम टू बटे आर स्क्वायर, और जब समानुपाती हटाते हैं तो एक नियतांक लग जाता है जिसके का मान mu zero upon four pi रखते हैं। ये सब बताने का क्या कारण है सर, आप क्या कहना चाहते हो, क्या साबित करना चाहते हो? हम चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा आ, तो बता दिए, इसके साथ साथ चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा बताए हैं प्यारे बच्चों, उसके आधार पर उसका फार्मूला निकालना चाहते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आखिर में कितनी लगती है। समझ रहे हो? अभी तो सिंपल परिभाषा है कि एक हमारे पास चुंबक है, ये चुंबक है मान के चलते हैं, इसके चारों ओर एक फील्ड जनरेट हो जाएगा जहां तक चुंबकत्व का प्रभाव होगा उसे हम चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। और इस चुंबकीय क्षेत्र में कोई भी एकांक उत्तरी ध्रुव आकर के कुछ ना कुछ बल का अनुभव करेगा, उसे उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा और कुछ चीजें समझना। मैं कह रहा हूं बच्चा लोग कि ये मेरे पास एक चुंबक था, यदि यहां पर एन है और यहां पर एस है, तो जब हम नॉर्थ पोल को ला रहे हैं इसके पास में, यहाँ पे मैंने कहा एन पोल लाया, तो प्यारे बच्चों जो एस के साथ होगा यहाँ पे ये होगा आकर्षण। क्या होगा? आकर्षण, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन पे जा रहा है, विपरीत ध्रुव पर जा रहा है, एन एस पर आकर्षण होगा। लेकिन सजातीय ध्रुव की बात करें तो यहाँ पर प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा? प्रतिकर्षण होगा, प्रतिकर्षण होगा। ठीक है, चीजें क्लियर है। मतलब जब एकांक उत्तरी ध्रुव आएगा तो यहाँ से दूर जाने की कोशिश करेगा ऐसा, और एस की ओर आकर के प्रवेश करेगा। इसीलिए तो कहते हैं जो विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं एन से निकलती हैं और कहां पे समाप्त होती हैं? एस पर समाप्त होती हैं।
क्लियर है, समझ में आया कि भाई एन को एन के पास लाएंगे तो प्रतिकर्षण होगा, एन को एस के पास ले जाएंगे तो आकर्षण होगा। अभी थोड़ा बहुत समझ में आया, ठीक है। चलिए, मैंने कहा एक चुंबक है जिसका मैग्नेटिक फील्ड तैयार कर लो। यहां पर थोड़ा शॉर्टकट में मैं समझा देता हूं। एक मेरे पास क्या था, चुंबक था, इस चुंबक में एन और एस ध्रुव है, इसके चारों ओर क्या है, एक मैग्नेटिक फील्ड तैयार हो गया। अब इसमें एकांक उत्तरी ध्रुव आता है, एकांक उत्तरी ध्रुव एक बिंदु पर जिसका ध्रुव प्रबल एम है, तब इनके बीच लगने वाला बल कितना हो सकता है, एकांक उत्तरी ध्रुव मतलब इसका मान एक हो जाता है। ठीक है, क्लियर। तो देखो अभी आपने पढ़ा प्यारे बच्चों कि जो बल है वो किसके बराबर होता है, mu zero upon four pi, सही बात है सर। ठीक है, एम वन एम टू, तो एम वन को हम एम लिख देते हैं क्योंकि बोला है ना एम ध्रुव प्राबल्य के एकांक उत्तरी ध्रुव से आर दूरी पर एकांक उत्तरी ध्रुव रखा है, मतलब भाई साहब हमारे पास एम ध्रुव प्राबल्य का एक ध्रुव है, उसके पास एकांक उत्तरी ध्रुव आ रहा है, तो एकांक का मतलब एक रख दें बटा में आर स्क्वायर। अब ये कहां से आ गया, बायोसेवर्ट का नियम कहता है, बायोसेवर्ट का नियम क्या कहता है कि भाई साहब जो हमारा बी है, जो हमारा बी है वो कितना होता है, बी बराबर, सॉरी एफ बराबर mu zero upon four pi M one M two बटे आर स्क्वायर. तो एक ध्रुव तो हमारे पास है और दूसरा जो ध्रुव है वो एकांक है, मतलब एम टू का मान एक है, एम टू का मान एक है और एम वन का मान एम है। ठीक है, तो यहां पर एम रख दिया हमने, एम गुणे एक कर दिया बटा आर स्क्वायर कर दिया, तो ये एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाला बल निकल कर आया, एकांक उत्तरी ध्रुव पर लगने वाला बल आ गया। चीजें क्लियर है। अब देखो यही जो बल है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहलाएगी, जिसे हम बी से दर्शाते हैं। तो बी बराबर कितना आ गया, mu zero upon four pi प्यारे बच्चों और एम बटा आर स्क्वायर. अब ये आगे चलकर इतना काम का चीज है, ध्यान रखना, हम अच्छी स्थिति पढ़ाएंगे, निरक्षीय स्थिति पढ़ाएंगे, दोनों व्यंजक में ये बिल्कुल लगने वाला है। चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण आ चुका है, क्या आ चुका है, चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण। यही चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण नहीं, चुंबकीय क्षेत्र में तीव्रता कितनी लग रही है वास्तविक रूप से, वो यही बी बराबर निकल कर आ गया। तो ये हमारा कंसेप्ट क्लियर हो चुका है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो चुंबकीय क्षेत्र भी आपने समझा कि वही चुंबक के चारों ओर का एक क्षेत्र जहां पर उसका प्रभाव रहता है उसे चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। अब आप हेडिंग लगाओगे प्यारे बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, इनकी परिभाषा बच्चा लोग तैयार करो। अब देखो इसको कैसे समझा गया भाई साहब की चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कुछ इस प्रकार से है। जैसे एक आप कटोरी ले लो, मैं आपको थोड़ा सा डायग्राम समझाता हूं। आप एक कटोरी ले लो, है ना, ये कटोरी है, ठीक है। अब इस कटोरी में मैंने कह दिया भैया कि लोहे के छोटे छोटे चूर्ण हैं, ठीक है, रखा हुआ चूर्ण, और फिर इसमें, इसमें एक आप चुंबक रख दो, चुंबक को इस प्रकार रखो कि इसमें एन और एस ध्रुव दोनों हो। तो एक साइड मैंने कहा एन ध्रुव और एक साइड एस ध्रुव। अब इस पर क्या है, चुंबक रखा हुआ है मध्य में, और इस पूरे कटोरी पर यदि एक प्लेट ले लो, अच्छा रहे, प्लेट ठीक रहेगा, है ना, कटोरी भाई एक साथ में थोड़ा दिक्कत हो जाए, प्लेट ले लो, प्लेट में आपने चुंबक रख दिया बीच में, और इसमें पूरे प्लेट में क्या है, पूरे प्लेट में आपके छोटे-छोटे लोहे के कण हैं। बुरादा डाल करके लोहे के कण को डाल दो, कोई दिक्कत? फिर से समझने की कोशिश करो, मैंने क्या कहा, एक प्लेट ले लो और आप लोहे का बुरादा डाल दो, और लोहे का बुरादा डाल करके उसके बीच में चुंबक रख दो। अब इस प्लेट को धक्का दो हल्का, इस प्लेट को खटखटाते रहो, तो देखोगे क्या होता है कि जो आपका छोटा-छोटा क्या लिया था आपने, लोहे का बुरादा, वो कुछ इस प्रकार से आकृति बना लेता है, बिल्कुल आकृति यहां पे समाप्त हो जाएगा, समझ रहे हो, कुछ इस प्रकार से आकृति बनाएगा, ठीक है, कुछ इस प्रकार से आकृति बनाएगा ऐसा। तब इसमें अनुमान लगाया गया कि कहीं ना कहीं यहां पे कुछ ना कुछ एक रेखाएं निकल रही होंगी जिसके अनुदिश ये जाकर के समायोजित होने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ इस प्रकार से, समझ रहे हैं। तो ये आपका एक बन चुका क्या, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का पथ प्रदर्शन, और ऐसे निकल रही थी ऐसे, यानी जो भी इसमें लकड़ी के बुरादे रखे गए, बीच में चुंबक को रख करके, बीच में चुंबक को रख करके उसको खटखटा, खटखटाया गया। जब खटखटाते रह गए तो जो आपके छोटे-छोटे बुरादे थे, बुरादे के कण यानी लोहे के कण हैं, वो बिल्कुल एक रेखा के रूप में व्यवस्थित हो गए, वक्र के रूप में दिखाई देने लग गए। तो ये पता चला भाई कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं इस प्रकार से होती होंगी, समझ। इसके बाद अनुभव किया गया, ठीक है, क्लियर है। तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं भाई साहब एक चुंबक के चारों ओर एक पथ प्रदर्शन का काम कर रही हैं। अब इसकी परिभाषा आपको लिखना पड़ेगा, तो परिभाषा कहो सर, आप परिभाषा लिखा दो। तो मैंने कहा भाई ये काल्पनिक है, हमने तो देखा कि ये एक हमारे पास क्या है, प्लेट है, उसमें चुंबक है, चारों ओर लोहे के छोटे-छोटे कण हैं, जब उसको खटखटाया तो लोहे के कण एकदम पंक्तिबद्ध व्यवस्थित हो गए। तो हमने कहा भाई साहब कल्पना कर लेते हैं कि शायद इसी प्रकार से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होंगी। तो भाई किसी ने देखा नहीं, बस काल्पनिक है। तो इसीलिए इसकी परिभाषा जब लिखते हैं तो कहते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र रेखा भाई एक काल्पनिक वक्र है, एक पाल-, अ, काल्पनिक वक्र है जिसके किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा को उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। या दूसरी परिभाषा आप लिख सकते हो कि चुंबकीय क्षेत्र रेखा वह काल्पनिक वक्राकार पथ है जिस पर कोई काल्पनिक स्वतंत्र एकांक उत्तरी ध्रुव गमन कर सके, जिस पर काल्पनिक कोई एकांक स्वतंत्र उत्तरी ध्रुव गमन कर सके। तो परिभाषा लिखी लो आप लोग कि चुंबकीय क्षेत्र रेखा वह काल्पनिक वक्राकार पथ है जिस पर कोई एकांक उत्तरी ध्रुव गमन कर सके। एकांक उत्तरी ध्रुव क्यों गमन कर सकता है? क्योंकि एन से चा-, ए, निकलता है तो एन से भाई वैसे भी प्रतिकर्षण होगा, सिंपल है। मैंने कहा भाई साहब कि यहां से जो है, ए, चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकल रही हैं, है ना, चुंबकीय क्षेत्र रेखा यहाँ से निकल रही है। यदि एन ध्रुव है तो वैसे भी एन एन से प्रतिकर्षण होगा, दूर जाने की कोशिश करेगा। यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं प्रवेश हो रही है, यानी एन ध्रुव आएगा तो यहाँ पर आकर्षित होगा, तो ऐसे भी एस के पास जाएगा। तो यहाँ पर एकांक उत्तरी ध्रुव ही गमन करा सकते हैं, वहां पर आपका दक्षिणी ध्रुव गमन नहीं कर सकता, ये हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि दक्षिणी ध्रुव एस की ओर नहीं जा सकता, कभी भी नहीं जा सकता। जो नॉर्थ है भैया वो एन से निकल करके नॉर्थ उत्तरी ध्रुव यहां से चल सकता है, एस तक जा सकता है, लेकिन साउथ जो पोल है यानी हम यहां से ले जाएं यहां पर नहीं जा सकता, क्योंकि साउथ और साउथ के बीच क्या हो जाएगा, है ना, साउथ पोल जो है साउथ पोल से प्रतिकर्षित होता है। तो ये चीजें आपके मन में फिट होना चाहिए, क्लियर। तो यहां पर एक आपने रेखा देखा कि जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एन से निकलती हैं और एस पे समाप्त होती हैं। हाँ, एक चीज और है, जैसे मैंने कहा चुंबकीय क्षेत्र रेखा एन से निकलती हैं और एस पे समाप्त होती हैं, अंदर एस से एन की ओर चलती हैं, ये भी चीज याद रखना, ठीक है। तो अब आप लोग प्यारे बच्चों क्या कर लो, हेडिंग लगाओ चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण। क्या लगाओ, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण। तो क्या सर आप लिखाओगे? नहीं, मैं इस बार लिखाने वाला नहीं हूं, आपको समझाने वाला हूं। तो आप लोग हेडिंग लगाओ चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण। बहुत सिंपल है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के रेखाओं के गुण, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण। चलो बच्चा लोग गुण की बात कर लेते हैं। पहले आप एक डायग्राम तो समझ ही सकते हैं, डायग्राम कैसे बनाना है कि हमारे पास एक क्या है फिर बच्चों, एक हमारे पास मान लो चुंबक है, क्षण चुंबक है, इसमें एन पोल है, इस पे एस पोल है। अब जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो एन से निकलती हैं, कहाँ से निकलती हैं, एन से निकलती हैं, एन से निकलेंगी, एन से निकलेंगी और कहाँ पे समाप्त होगी, एस पे समाप्त होगी। सही बात है, ठीक है सर समझ गए। एन से निकलेंगी और कहाँ पे समाप्त होंगी, एस पे, ठीक है। तो एन से निकलती हैं और एस पर समाप्त होती हैं, यानी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एन से निकल करके एस पे समाप्त होती हैं। ये चीज क्लियर होना चाहिए। और अंदर की बात करूं, अंदर एस से एन की ओर चलते हैं, ओके। तो इस प्रकार से निकलती हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, ठीक है, और यहाँ पर ऐसे प्रवेश भी करती हैं, ओके। तो यहाँ से निकलते हैं एन से और मेरे बच्चों एस पर समाप्त हो जाती हैं। तो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं, एन से निकलती हैं, एस पर समाप्त हो जाती हैं। और बात कर लें दी अंदर, तो अंदर मेरे बच्चों एस से एन की ओर चलती हैं, ठीक है, ये तैयार रखें, कहां से कहां, एस से एन की ओर अंदर की ओर चलती हैं। तो पहला नंबर आपने लिखा कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो हैं बाहर उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर जाती हैं, जबकि वहीं पे अंदर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर जाती हैं और एक सतत वक्र का निर्माण करती हैं। वक्र मतलब देखो जरा, यहाँ सतत वक्र है, यहाँ कहीं पे टूटता नहीं है लाइन, एन से निकला तो एस पर गया, फिर एस से एन तक, इसलिए तो कहते हैं ये बंद वक्र का निर्माण करते हैं, खुला नहीं है। जो आपका विद्युत क्षेत्र रेखा था वो खुला वक्र का निर्माण करता था, यानी प्लस क्यू से माइनस क्यू क्यू की ओर जाता था, समाप्त हो जाता था, लेकिन अंदर गति करने की उसके पास हिम्मत नहीं रहती थी। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता, एन से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलती हैं, एस पर समाप्त होती हैं और अंदर भी एस से एन की ओर चलती हैं। ठीक है, क्लियर है। चलो दूसरा नंबर ये है कि इसे चुंबकीय क्षेत्र रेखा है, इसके किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच दे, वो उस बिंदु का परिणामी को व्यक्त करता है। जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं उसके किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच दे, वो उसके परिणामी दिशा को बताएगा कि चुंबकीय यहाँ पर इस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ऐसी है, यहाँ पर यदि खींच दें ऐसा तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ऐसा बता देगा। ठीक, चलिए तीसरा लिखो आप लोग, लिखते चलना। दो क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती, ये दो क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को नहीं काटती। क्यों? क्योंकि यदि मान लीजिए एक क्षेत्र रेखा ऐसा जा रहा था और एक आया और ऐसा काट दिया, तो यहाँ पर यदि मैं एक स्पर्श रेखा खींचूं तो इसके अनुदिश तो ऐसा स्पर्श रेखा, इसके अनुदिश तो ऐसा स्पर्श रेखा, और एक ही बिंदु पर दो दिशाएं कभी नहीं हो सकती। ध्यान रखिएगा, मैंने कहा कि यहाँ पर इसके अनुदिश कहूं तो इसका स्पर्श रेखा इधर की ओर, इसके अनुदिश यदि मैं कहूं तो इसका स्पर्श रेखा ऐसा जा रहा है, तो इसका जो दिशा है इस इधर है और इसका दिशा इधर है, तो एक ही बिंदु की दो दिशाएं जो कि संभव नहीं है। इसलिए कहते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ठीक है, चलिए अब मैंने कहा कि यहां पर थोड़ा देखो सघन रेखाएं दिख रही हैं, यहां भी सघन, लेकिन यहां पर विरल रेखाएं हैं। इसका मतलब यह हुआ कि जहां पर तीव्रता अधिक होती है, अधिक तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र पर रेखाएं सघन होती हैं और कम तीव्रता वाले स्थान पर रेखाएं विरल होती हैं। चार, चार आपने तैयार कर लिया। पहला फटाफट एन से निकल कर एस पे समाप्त होती है और अंदर एस से एन की ओर चलती हैं, है ना। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा वो उसकी दिशा को बताती है, परिणामी दिशा को बताएगी। ठीक है, तीसरा आपने क्या कहा, ये दूसरे को कभी नहीं काटती। और चौथा आपने कहा कि भाई साहब जो आपके चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं ये कहाँ पे सघन होगी, जहां पे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिक होगी वहां पर सघन होती है, और जहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कम होगी वहां पर विरल होती है। अब यदि हम बात करें इनके गुण की बात, तो ये जो होते हैं लचकदार डोरी के समान होते हैं, सिंपल है, समझ रहे, लचकदार डोरी के समान होती है। ये काल्पनिक चीजें हैं, पहले से आप समझ लो, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं। तीन चार आप लोग तैयार कर लेना, ज्यादा तैयार करने की जरूरत नहीं है। और लिखना है तो लिख सकते हैं कि यदि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे के समांतर होती हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र इस प्रकार से क्रिएट होता है, इस प्रकार से ये रेखाएं एक दूसरे के समांतर होंगी। जितने भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र रेखा बन रहा है, मतलब जितने भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं और कभी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, बिल्कुल समदूरस्थ होती हैं, समान दूरी पर होंगी और भैया एक दूसरे के समांतर होंगी।
तो ये हमारा कंप्लीट हो गया चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण। एन से निकलती हैं, एस पे समाप्त होती हैं, अंदर एस से एन की ओर चलती हैं। दूसरा आपने कहा चुंबकीय क्षेत्र रेखा के किसी भी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच दो, उसकी दिशा को बताती है। चुंबकीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं अधिक तीव्रता वाले स्थान पर सघन होती हैं, विरल होती हैं कम तीव्रता वाले स्थान पर। और मैंने कहा पांचवा नंबर की चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं लचकदार डोरी के समान होती हैं। फिर मैंने कहा एक समान यदि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं तो एक दूसरे के समांतर होंगे, समदूरस्थ होंगे। ठीक है, चलिए क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। अब मेरे को दिख रहा है ये चुंबक है, एन से निकलकर एस पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं चलती हैं, लेकिन वहीं पे एक चालक ले लेते Q1 है और एक Q2 है, तो भैया ये Q1 से निकल करके Q2 पर जाता है, समाप्त होता है। ये विद्युत क्षेत्र रेखा है। तो आप लोग थोड़ा सा हेडिंग लगाओ और एक लाइन में आप लोग समझ लो कि जो विद्युत क्षेत्र रेखा है भाई साहब एक प्रकार से खुला वक्र बनाती है, यानी प्लस क्यू से चलता है माइनस क्यू की ओर, तो ये बाहर तो चलता है लेकिन चालक के अंदर बिल्कुल ये कोशिश नहीं कर सकता, अंदर प्रवाहित तो नहीं होता, इसलिए जो है खुला वक्र नहीं बनाता, सॉरी खुला वक्र बनाते, जबकि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक बंद वक्र का निर्माण करती हैं, बाहर भी रेखाएं चलती हैं अंदर भी रेखाएं चलती हैं, इसलिए बंद वक्र का निर्माण करती हैं। लेकिन जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं, सॉरी विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं, वो बंद वक्र नहीं बनाती, खुला वक्र बनाती हैं। ठीक है, तो यदि मैं कहूं कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं और विद्युत क्षेत्र रेखाओं में अंतर लिखो, तो पहला अंतर आप लोग लिखोगे विद्युत क्षेत्र रेखा में। आप लोग ऐसा करो कि एक साइड लगा लो विद्युत क्षेत्र रेखा, इधर लिखो विद्युत क्षेत्र रेखा, ये कहां से चलती हैं, चालक के प्लस क्यू आवेश से चलती हैं और माइनस क्यू आवेश पर समाप्त होती हैं, चुंबकीय क्षेत्र रेखा। ठीक है, फिर ऐसा करो, पहला आप लिखो कि विद्युत क्षेत्र रेखा चालक के प्लस से निकल करके माइनस पर समाप्त होती हैं, ऋणावेश पर समाप्त हो जाती हैं, यानी धनावेश से प्रारंभ होती हैं और ऋणावेश पर समाप्त हो जाती हैं। जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं, ये विद्युत क्षेत्र रेखा की बात कर लिया हमने, कहां से स्टार्ट होती हैं, धनावेश से स्टार्ट होती हैं, ऋणावेश पे समाप्त होती हैं। चुंबकीय क्षेत्र रेखा की बात करें तो ये बंद वक्र का निर्माण करती हैं, भाई एन से निकलती हैं, एस पर समाप्त होती हैं और अंदर जो है एस से एन की ओर चलती हैं। ठीक है, चलिए मैंने कहा विद्युत क्षेत्र रेखाएं चालक के अंदर बिल्कुल विद्यमान नहीं होती, लेकिन जो चुंबकीय क्षेत्र रेखा क्षण के अंदर विद्यमान होती है। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया। ये प्यारे बच्चों बंद वक्र का निर्माण नहीं करते, खुला वक्र बनाते हैं, जबकि ये बाहर भी चलते हैं और अंदर भी चलते हैं, इसलिए बंद वक्र का निर्माण करती हैं। तो बस इतने ही आपको तीन अंतर तैयार कर लेना है, तीन टॉपिक हो गए क्लियर। और अगले नेक्स्ट लेक्चर में आपको मिलने वाला है चुंबकीय द्विध्रुव पर आ, किसी भी बिंदु पर मान लीजिए चुंबकीय द्विध्रुव है और उसके अक्ष पर एक बिंदु स्थित है, वहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, यानी अक्षीय स्थित। और फिर इसके बाद हम अनुदैर्ध्य स्थित के बाद निरक्षीय स्थित, जिसे अनुप्रस्थ स्थित कहते हैं, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूं आज का ये सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।